हेलो बच्चों, आशा करती हूँ आप सभी अच्छे बच्चे होंगे। पर बच्चों, अच्छे बच्चों का मतलब क्या है? हम अच्छे बच्चे कैसे बन सकते हैं? अच्छे बच्चे बनने के लिए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि हमें सदा ही सच बोलना चाहिए, हमें मीठे वचन बोलने चाहिए, सभी का आदर करना चाहिए, सभी काम समय पर करना चाहिए और मन लगाकर पढ़ना चाहिए। आशा करती हूँ आप सभी बातों का ध्यान रखोगे। तो चलो बच्चों, अच्छी आदतों से रिलेटेड हम एक गीत गाएं।
रोज सवेरे उठना अच्छा होता है, नित्य कर्म करना अच्छा होता है, ठीक समय पर पढ़ना अच्छा होता है, नहीं किसी से लड़ना अच्छा होता है, ठीक समय पर खाना अच्छा होता है, खाने से पहले हाथ धोना अच्छा होता है, खेल कूद भी करना अच्छा होता है, ठीक समय पर सोना अच्छा होता है।
तो बच्चों, याद करो कल हमने कौन सा व्यंजन पढ़ा था? यस, व्यंजन क। तो अब मैं आपको व्यंजन क से शुरू होने वाले शब्दों से एक कहानी सुनाऊंगी। एक छोटा सा गांव था, वहां केशव और कमला नाम के भाई बहन रहते थे। उनके घर में पूजा थी, इसलिए वे बगीचे से फूल लेने गए। वहां उन्होंने एक कुत्ते को देखा। उन्होंने विचार किया कि इस कुत्ते को कटोरी में दूध पिलाया जाए, परंतु कुत्ता भौंकने लगा। वे दोनों डरकर एक पेड़ के पास आ खड़े हो गए। उन्होंने ऊपर देखा तो पेड़ में से कोयल मधुर गीत सुना रही थी, साथ में एक कौवा भी बैठा हुआ था और आसमान में कुछ कबूतर उड़ रहे थे।
पेड़ के पास उन्होंने देखा एक छोटा सा तालाब। उस तालाब में कमल का फूल खिला हुआ था और एक कछुआ भी था। थोड़ी ही देर में उनके दादाजी किशोरीलाल बाजार से आए। बच्चों ने उनको कुर्सी पर बैठाया और पूछने लगे, आप हमारे लिए उपहार में क्या लाए हो? तब दादाजी ने कमला को किताब और केशव को कलम दिया। बच्चे उपहार पाकर बहुत खुश हुए। फिर दादाजी ने कहा, बच्चों यह कलश घर में जाके रख दो। जब बच्चे घर में रखने गए तो उन्होंने घर की छत पर एक बंदर देखा। बच्चों ने बंदर को केला खाने के लिए दिया। बंदर को केला खाते देखकर बच्चों को बहुत मजा आया। तो आपको भी बच्चों मजा आया? तो चलो बच्चों बताओ, मैंने क से शुरू होने वाले कौन कौन से चित्र लिए हैं? क से कमल, क से कछुआ, क से कुर्सी, क से किशोरीलाल, क से कौआ, क से कोयल, क से केशव, क से कमला, क से कलम, क से किताब, क से कबूतर, क से कलश, क से केला, क से कटोरी, क से कुत्ता। तो चलो बच्चों, आज हम फिर से व्यंजन क लिखेंगे। सबसे पहले हम डेट लिखेंगे 1/6/16.7।
Dot 20 20.
क लिखने के लिए हमको स्टार्ट करना है फर्स्ट ब्लू लाइन से। Start from first blue line, make a standing line, come till third blue line, again go up till second blue line, make a circle, make a curve like this. On the top sleeping line. इस स्लीपिंग लाइन को हिंदी में क्या कहते हैं? शिरोरेखा। क। Again start from first blue line, come down, again go up till second blue line, make a circle, curve like this. On the top Shirorekha, curve. Standing line, again go up, make a circle, curve like this. On the top Shirorekha, curve. Again make a standing line, go up till second blue line, make a circle, then make a curve. On the top Shirorekha, curve. Standing line, go up till second blue line, make a circle, then make a curve like this. On the top Shirorekha. Again make a standing line, go up till second blue line, make a circle, a curve, and on the top Shirorekha, curve. Standing line, go up, make a circle, then make a curve. On the top Shirorekha. क से कबूतर। Standing line, go up till second blue line, make a circle, then make a curve, and on the top Shirorekha. क से कछुआ। Standing line, go up till second blue line, make a circle, curve, on the top Shirorekha. क से कलम।
Standing line, go up till second blue line, make a circle, then make a curve. On the top Shirorekha. क से कोयल। अब बच्चों, आपको इसी तरह व्यंजन क इन तीन कॉलम में लिखना है।
फिर से बच्चों, हम जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।